बच्चों, आपको याद होगा जब आप प्राइमरी क्लासेस में थे, जब आप बहुत छोटे थे, तो कई बार आप ऐसा करते होंगे कि अपने दोस्त से अपनी पेंसिल एक्सचेंज कर लेते हो या उसको कहते हो कि तू मेरी रबड़ ले ले, मैं तेरी पेंसिल ले लेता हूँ। कई बार जब हम टिफ़िन में देखते हैं कि हमारे पसंद की चीज़ नहीं है तो हम अपना टिफ़िन भी एक्सचेंज कर लेते हैं। और तो ये जो टिफ़िन का खाना है, ये जो हमारी पेन है, पेंसिल है, रबर है, ये सारी कोई ना कोई वस्तुएँ हैं और इन वस्तुओं को जब हम एक्सचेंज कर लेते हैं, आदान प्रदान कर लेते हैं, अदला बदली कर लेते हैं, तो यही कार्य वस्तु विनिमय कहलाता है। वस्तु विनिमय एक ऐसी अवधारणा है जिसमें दो पक्षकार, दो व्यक्ति अपनी आवश्यकता की वस्तुएँ एक दूसरे से एक्सचेंज कर लेते हैं, विनिमय कर लेते हैं। तो वस्तु विनिमय को और अच्छे से जानने के लिए आइए इसके कुछ परिभाषाओं का अध्ययन करते हैं।
आर पी केंट के शब्दों में वस्तु विनिमय मुद्रा का विनिमय माध्यम के रूप में प्रयोग किए बिना वस्तुओं का वस्तुओं के लिए प्रत्यक्ष विनिमय है। एस ई थॉमस के अनुसार एक वस्तु का दूसरी वस्तु से प्रत्यक्ष विनिमय वस्तु विनिमय कहलाता है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार विभिन्न विद्वानों ने वस्तु विनिमय के अंतर्गत आने वाले मुख्य तत्वों को शामिल करते हुए इसे परिभाषित किया है। अब वस्तु विनिमय का अर्थ हम इसकी परिभाषाओं के द्वारा बहुत अच्छे से समझ गए हैं कि यहाँ पर दो पक्षकार होते हैं और वस्तुओं की अदला बदली करते हैं। इन्हीं परिभाषाओं, इन्हीं अर्थ के आधार पर आइए देखते हैं कि वस्तु विनिमय यानी कि वस्तु के बदले वस्तु को प्राप्त करने की आवश्यक शर्तें कौन-कौन सी होती हैं। इसकी सबसे पहली शर्त है सीमित आवश्यकताएं। ये तभी संभव हो सकता है जब हमारी आवश्यकताएं सीमित हो। जैसे मैंने एक बचपन का एक उदाहरण दिया, बचपन में लोगों की, बच्चों की जो आवश्यकताएं होती है वो बहुत सीमित होती है। छोटे से एक पेन, एक छोटी सी पेंसिल, रबड़, कटर, इनसे वो बहुत खुश हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये वस्तु विनिमय की स्थिति तभी उत्पन्न होती है जब आवश्यकताएं सीमित हो। प्राचीन काल में जब वस्तु विनिमय प्रचलित था तो वहाँ उसके प्रचलन का कारण ही यही था कि लोगों की आवश्यकताएं बहुत सीमित होती हैं। अगर हम खाद्यान्न की बात करें तो गेहूं, चावल, ज्वार, बाजरा और कुछ दालें, इस तरह की जो चीज़ें थी वही भोजन का एक खाने का एक मुख्य वो आहार हुआ करते थे। और ऐसी कंडीशन में जिनके खेतों में गेहूँ अधिक मात्रा में होता था और चावल या धान नहीं होता था, वो गेहूँ किसी अन्य व्यक्ति को देखकर बदले में उससे चावल ले लेते थे। तो क्योंकि आवश्यकताएँ सीमित थी तो वस्तु विनिमय यानी कि वस्तुओं का आदान प्रदान बहुत आसानी से हो जाता था। दूसरी इसकी आवश्यकता है सीमित क्षेत्र, यानी कि एक छोटा क्षेत्र होना चाहिए। जब क्षेत्र सीमित होगा तभी हमको पता रहेगा कि किस व्यक्ति के पास मेरी आवश्यकता की चीज़ मिल सकती है, कहाँ पर मिल सकती है। बड़ा क्षेत्र होने पर हम अंदाज़ा ही नहीं लगा पाएंगे कि मुझे जो चीज़ चाहिए वो कहाँ मिलेगी। एक छोटे गांव कस्बों में वस्तु विनिमय के अत्यधिक प्रचलन का यही कारण था। गांव का जो क्षेत्र होता था, छोटा-छोटा क्षेत्र होता था, थोड़े से लोग रहते थे और सभी लोगों को पता रहता था कि किसके खेत में कौन सी चीज़ होती है, किसके घर में कौन सी वस्तु मिल सकती है। और क्योंकि उनको जानकारी रहती थी कि कौन सी वस्तु कहाँ मिलेगी, क्षेत्र सीमित होने के कारण, तो वो आसानी से वस्तु विनिमय कर सकते थे। वैसे ही इसकी एक महत्वपूर्ण आवश्यकता, आवश्यक शर्त ये भी है कि आर्थिक दृष्टि से समाज का पिछड़ापन जब था तो उसी समय वस्तु विनिमय जो था वो प्रचलित था। आर्थिक दृष्टि से पिछड़ापन की अगर हम बात करें तो धन की जो स्थिति थी वो लोग गरीब थे, उनके पास धन का अभाव था, तो वो पैसा देकर वस्तुओं को खरीद नहीं पाते थे। लेकिन वस्तुएं उनके पास फिर भी, क्योंकि वो कृषि करते थे, फसल उगाते थे, तो कुछ ना कुछ खाद्यान्न पदार्थ उनके पास रहते थे, कुछ ना कुछ उपयोग की चीज़ें, फल हैं, सब्जियां हैं, ये सारी चीज़ें, जैसे पशु का भी विनिमय होता था, आगे हम पढ़ेंगे इसके बारे में बहुत विस्तार से। तो इस तरह की वस्तुएं उनके पास रहती थी, लेकिन धन का अभाव रहता था, यानी कि आर्थिक दृष्टि से पिछड़े थे। तो एक इसकी एक बहुत ज़रूरी आवश्यकता ये भी है कि आर्थिक दृष्टि से अगर पिछड़ा समाज है तो वहाँ पर ही वस्तु विनिमय प्रभावी हो पाता है, क्योंकि अगर आर्थिक दृष्टि से संपन्न है तो बीच में आ जाता है धन, धन के द्वारा लोग वस्तु को खरीदना प्रारंभ कर देते हैं और फिर वस्तु विनिमय वहाँ पर नहीं होता है। वैसे ही इसकी एक महत्वपूर्ण आवश्यकता ये भी थी अशिक्षा और अज्ञानता। लोग अशिक्षित थे, उनको बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं था कि किस वस्तु को कहाँ पर खरीदा जा सकता है। अज्ञान, अज्ञानता भी एक कारण थी, उनको किसी वस्तु की कहाँ, कहाँ पर उपलब्धता होगी इसकी जानकारी नहीं थी। दूसरी बात, अशिक्षा और अज्ञानता बेरोजगारी का एक बहुत बड़ा कारण भी थी। लोगों के पास रोजगार नहीं था और रोजगार नहीं था तो धन का भी अभाव, अभाव था, और धन न होने के कारण वस्तु विनिमय की जो प्रणाली हुई वो काफ़ी प्रचलित थी। तो ऐसी कुछ आवश्यक शर्तें हैं जिसके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि वस्तु विनिमय की प्रणाली प्रचलित थी।
अगर हम वस्तु विनिमय प्रणाली के गुण की बात करें, अब क्योंकि वस्तु विनिमय को के अर्थ को हम भली भांति समझ गए हैं कि वस्तु के बदले वस्तु को प्राप्त कर लेना, यानी कम आवश्यक वस्तु जो आपके लिए आवश्यक नहीं है वो आप किसी दूसरे को दे देते हैं और उनसे अपनी आवश्यकता की वस्तु को प्राप्त कर लेते हैं। तो अब हम इसके गुण को देखते हैं कि क्या विशेषताएं हैं इसकी, कौन-कौन से गुण हैं इस प्रणाली में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि परस्पर संपर्क, इससे क्या होता है कि लोगों को ये मालूम हो जाता है कि किसकी आवश्यकता की वस्तु किस दूसरे व्यक्ति के पास मिल पा मिल सकेगी, भविष्य में ज़रूरत पड़ने पर वो किस व्यक्ति से अपनी आवश्यकता की वस्तु को ले सकेंगे। ये ऐसे कारण है जिसके कारण जो लोग होते हैं एक सीमित क्षेत्र में, उनमें आपस में निरंतर संपर्क जो है वो बना रहता है। दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं कि सरलता होती है, बहुत ही सरल प्रणाली है, किसी प्रकार का ना कोई कैलकुलेशन, ना बाजार को देखना, ना मांग को देखना, ना पूर्ति को देखना। सीधे सीधे लोगों को लगता है कि उसके पास मेरी आवश्यकता की चीज़ है, दोनों आपस में बात करते हैं और दोनों अपनी वस्तु को एक्सचेंज कर लेते हैं, एक दूसरे से आदान प्रदान कर लेते हैं। तीसरी चीज यहाँ पर आती है सरल श्रम विभाजन। सरल श्रम विभाजन का जन्म भी कहीं ना कहीं वस्तु विनिमय प्रणाली का गुण माना जा सकता है, क्योंकि इसके अंतर्गत मुख्य जो उद्देश्य था वो यही था कि वस्तु के बदले वस्तु देना है, तो वस्तु का उत्पादन, वस्तु को बनाना ये प्रचलित हुआ और लोगों ने जहाँ उनकी क्षमता थी, जहाँ उनकी रुचि थी, उन कार्यों में अपने आप को नियोजित कर लिया। तो कहीं ना कहीं इससे सरल श्रम विभाजन का जन्म हुआ। ठीक इसी प्रकार इसका गुण एक ये भी रहा कि इससे छोटे पैमाने के उत्पादन को बढ़ावा मिला, यानी बहुत ज़्यादा वस्तु के उत्पादन करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। लोग एक सीमित वस्तु का उत्पादन करते थे और एक दूसरे के उत्पादित वस्तुओं को एक्सचेंज कर लेते थे, अपनी वस्तुओं से विनिमय कर लेते थे और अपनी आवश्यकताओं को संतुष्ट कर लेते थे। ठीक इसी तरह मुद्रा के दोषों से मुक्ति, मुद्रा प्रणाली जो कि आज प्रचलित है, हम देखते हैं कभी मुद्रा स्फीति, मुद्रा प्रसार, मुद्रा संकुचन, मुद्रा की क्रय शक्ति का कम हो जाना, इतने सारे दोष मुद्रा के अंतर्गत आते हैं। तो उन सभी दोषों से कहीं ना कहीं वस्तु विनिमय प्रणाली पूरी तरीके से मुक्त थी। अब अगर हम बात करें वस्तु विनिमय प्रणाली की कठिनाइयों की, तो हालांकि देखने में सुनने में ये सरल सी लगती है कि वस्तु के बदले वस्तु को दे दिया जाए, बहुत आसान सी प्रणाली है, लेकिन बहुत सी कठिनाइयाँ थी इसके अंतर्गत। कौन-कौन सी कठिनाइयाँ थी? तो सबसे पहले दोहरे संयोग का अभाव। जब हम बात करते हैं वस्तु विनिमय की, तो यहाँ पर दो पक्षकार होना आवश्यक है, जिसे हम बोलते हैं दोहरा संयोग।
एक व्यक्ति के पास जो वस्तु है वो दूसरे व्यक्ति की आवश्यकता की है कि नहीं है, दूसरे व्यक्ति के पास जो वस्तु है वो इस अगले व्यक्ति की आवश्यकता की है कि नहीं है, ऐसा होना जरूरी है। दोहरा संयोग होगा तभी वस्तु विनिमय प्रणाली प्रचलित होगी, नहीं तो नहीं होगी। एक उदाहरण के लिए हमको यहाँ पर दो स्टूडेंट है, ए और बी। ए जो है वो कॉमर्स का स्टूडेंट है, बी जो है वो बायो का स्टूडेंट है। अब ऐसी कंडीशन में ए के पास मान लीजिए बायो की बुक है और बी के पास अकाउंटेंसी की बुक है, तो यहाँ पर तो दोहरा संयोग बन रहा है कि दोनों एक दूसरे से अपनी बुक एक्सचेंज करने को तैयार हैं और आसानी से वस्तु विनिमय यहाँ पर हो सकता है। लेकिन ये हुआ कि ए जो कि कॉमर्स का स्टूडेंट है उसके पास बायो की बुक है, लेकिन बी जो है वो लिटरेचर का स्टूडेंट है, उसके पास हिंदी की बुक उसको चाहिए जो कि ए के पास नहीं है, तो वो अपनी किसी भी वस्तु को ए से एक्सचेंज नहीं करना चाहेगा। इसलिए नहीं करना चाहेगा क्योंकि उसकी आवश्यकता की जो वस्तु, जो बुक है, लिटरेचर की जो बुक है वो तो ए के पास नहीं है। तो फिर वहाँ यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि दोहरे संयोग का अभाव है। तो हमेशा दोहरे संयोग की स्थिति बन पाए और वस्तु विनिमय हो पाए ऐसा भी संभव नहीं होता। ये एक बहुत बड़ी कठिनाई है। दूसरा यहाँ पर देखने को आता है कि वस्तु के विभाजन की समस्या आती है। जैसे हम प्राचीन काल में चले जाएं तो वहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि कृषि जो थी वो सबसे प्रचलित एक व्यवसाय था, पशुपालन जो था वो एक प्रचलित व्यवसाय था। तो मान लीजिए कि आ, उस आ, उस समय में हम चले जाते हैं, एक व्यक्ति के पास एक बकरी है, उसको किसी दूसरे व्यक्ति से अनाज खरीदना है, गेहूं खरीदना है, किसी अन्य व्यक्ति से चावल खरीदना है, किसी अन्य व्यक्ति से सब्जी खरीदना है, और ये जो ए व्यक्ति है इसके पास सिर्फ एक बकरी है। अब उसको खरीदना इतनी सारी चीज़ें हैं तो वो क्या कर, करेगा? क्या वो बकरी का का, का हिस्सा काट काट के तो सबको वो नहीं दे पाएगा? या उसके पास मान लीजिए एक मेज है तो उस मेज के हिस्सों को वो तोड़ तोड़ के तो इन तीनों चीज़ों को नहीं खरीद पाएगा। तो ऐसी बहुत सी समस्याएं, बहुत सी स्थितियां ऐसे बनती हैं जब वस्तु के विभाजन में कठिनाई आती है और इस कारण वस्तु विनिमय नहीं हो पाता। ठीक इसी तरह एक कठिनाई ये भी आती है कि धन के संचय का अभाव। अब क्योंकि लोगों की मानसिकता ऐसे बन जाती है कि हम वस्तु के बदले वस्तु ले लेंगे, धन का, मुद्रा का कहीं रोल ही नहीं आ पाता बीच में। तो यहाँ पर धन संचय की जो एक मानसिकता होनी चाहिए, क्या कहा जाता है कि पूंजी निर्माण के लिए धन संचय की मानसिकता अवश्य होनी चाहिए, तो इस धन संचय का अभाव यहाँ पर हो जाता है। उसी तरह एक इसकी कठिनाई ये भी है कि मूल्य मापन की समस्या होती है। अगर ए के पास गेहूं है और बी के पास चावल है तो कितने किलो गेहूं के बदले वो कितना किलो चावल प्राप्त करे, गेहूं का मूल्य क्या निर्धारित करे और चावल का मूल्य क्या निर्धारित करे, किस तरह से उसका आ, को उसको मापा जाए, किस तरह से उसका मूल्यांकन किया जाए, ये कठिनाई भी वस्तु विनिमय के दौरान उत्पन्न होती है।
साथ में यहाँ पे हम देखते हैं कि क्रय शक्ति के हस्तांतरण की समस्या होती है। हमारे पास अगर पैसा है, धन के हस्तांतरण से हम जब किसी वस्तु को खरीदने की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि हम पैसा लेके कहीं भी दुकान में जाते हैं और हजारों प्रकार की वस्तुएँ खरीद के बहुत आसानी से ला लेते हैं। और अब तो हम पैसा भी लेके नहीं जाते, हम मोबाइल लेके जाते हैं, पेटीएम करते हैं या फिर हम अपना कार्ड लेके जाते हैं और उससे हम अपनी शॉपिंग करते हैं। लेकिन जब हम वस्तु विनिमय की बात कर रहे होते हैं तो यहाँ पर क्रय शक्ति का जो हस्तांतरण होता है वो बहुत मुश्किल हो जाता है। जैसे मैंने एक उदाहरण बताया है कि एक व्यक्ति के पास एक बकरी है, उसको कहीं दूसरे दूर से उसको अनाज, दाल, चावल ऐसा कुछ वस्तु जो है वो एक्सचेंज करके ले आना है, तो वो बकरी को उठा के ले जाए दूसरी जगह और फिर वहाँ से इतने सारे अनाज या जो भी सामान उसको लेना है वहाँ से वो उठा के ले आए। तो आ, ये जो क्रय शक्ति का जो हस्तांतरण होता है, एक दूसरे से लाने ले जाने की जो समस्या होती है, ये वस्तु विनिमय के दौरान उत्पन्न हो सकती है। वैसे ही एक समस्या इसकी ये है कि स्थगित भुगतान का अभाव होता है। मुद्रा से जब हम क्रय विक्रय करते हैं तो कई बार हम भुगतान को स्थगित कर देते हैं, हम ये कहते हैं कि बाद में पैसा दे देंगे कुछ समय बाद, या उधार हम क्रय कर लेते हैं। लेकिन वस्तु विनिमय की दशा में उधार क्रय नहीं हो सकता, क्योंकि जब तक दोहरा संयोग नहीं होगा, जब तक एक व्यक्ति कोई दूसरा दूसरे व्यक्ति को उसकी आवश्यकता की वस्तु नहीं देगा, तब तक वो अपनी आवश्यकता की वस्तु उस अगले व्यक्ति से प्राप्त नहीं कर सकता। तो यहाँ पर यह कहा जा सकता है कि स्थगित भुगतान का अभाव होता है। तो ये तो थी वस्तु विनिमय की कठिनाइयाँ। अब हमने देखा कि वस्तु विनिमय क्या है, किस तरह से प्रचलित था, किस तरह से हम इसमें लेन देन करते थे, और जैसे जैसे हम इस प्रक्रिया में आगे बढ़ते गए तो हमारे सामने बहुत सी कठिनाइयाँ आती गई, और इन्हीं कठिनाइयों का अंत करने के लिए, इनको समाप्त करने के लिए मुद्रा विनिमय का उदय हुआ। तो अब हम आ जाते हैं मुद्रा की ओर, धन की ओर, जिसे सामान्य बोलचाल की भाषा में हम कहते हैं पैसा या रुपए। यहाँ से मुद्रा की उत्पत्ति हुई। अब अगर हम मुद्रा की उत्पत्ति की बात करें तो शायद हम वहां तक पहुंच ना पाए, सोच ना पाए कि कहाँ से मुद्रा की उत्पत्ति हुई। प्राचीन काल से, एक लंबे समय से जब मनुष्य में सभ्यता भी प्रारंभ नहीं हुई थी, उस समय से ही मुद्रा का जो लेन देन था, मुद्रा के माध्यम से जो विनिमय था, वो हमको देखने को मिलता है। हालांकि मुद्रा का जो स्वरूप था वो विकास की प्रक्रिया के साथ लगातार परिवर्तित होता गया। लोहे, तांबे, सोने, चांदी की मुद्रा से वो चलते चलते आज आप देख रहे हैं कि वो पत्र मुद्रा में, कागज की जो मुद्रा होती है उसमें तब्दील हो चुका है। बहुत पहले के पिक्चर या सीरियल में आप देखते होंगे कि जब कोई दासी कोई खुशी का समाचार लेके राजा महाराजाओं के पास आती थी तो वो उनको कहते थे कि इनको एक हज़ार स्वर्ण मुद्राएँ दान कर दी जाए। तो <laughs> वास्तव में वो जो मुद्राएँ होती थी सोने की बनी हुई होती थी। उस समय देश में जो सोने की चांदी की जो मुद्राएँ प्रचलित थी, वास्तव में उस समय स्थिति ऐसी थी कि सोने और चांदी की मुद्राओं के द्वारा लेन देन, आदान प्रदान, ये सारी चीज़ें की जा सकती थी। आज वैसी स्थिति नहीं है, क्योंकि ये जो धातुएं हैं वो बहुमूल्य धातुओं में तब्दील हो चुकी हैं। तो वो एक युग था, वहाँ पर जो मुद्रा, हालाँकि वो भी मुद्रा थी, भले वो सोने की थी, चांदी की थी, आ, उसके बाद कांसे की और तांबे की, और धीरे धीरे फिर वो तब्दील होते होते आज देखते हैं आपकी सिक्के जो आते हैं वो और पत्र मुद्रा में ये जो मुद्रा है वो तब्दील हो गई। कुल मिलाकर मुद्रा के विकास क्रम पर अगर हम एक नज़र डालें तो कुछ इस प्रकार की स्थिति हमको प्राप्त होती है। सबसे पहले जब वस्तु मुद्रा आई, यानी वस्तु के रूप में मुद्रा आई, तो उसे हमने, जैसे कि अभी हमने देखा, वस्तु विनिमय के नाम से हमने जाना। तो ये जो वस्तु विनिमय था वो एक प्रकार में से वहाँ पर वस्तुओं को ही मुद्रा मान लिया जाता था, क्योंकि वहाँ पे वस्तुएँ ही थी जो विनिमय का साधन हुआ करती थी, मुद्रा के रूप में अतिरिक्त और कुछ भी नहीं था। अगर युगो युग किस तरह से इनका विकास किस किस युग में हुआ, इसकी अगर हम बात करें तो एक जो प्राचीन कालीन युग था जिसे हम आखेट युग के नाम से जानते हैं, आखेट मतलब शिकार करना, लोगों का मुख्य काम ही शिकार करना होता था। तो वहाँ पर जो विनिमय होता था वो पशुओं की खाल, उनकी चमड़ी, इसके द्वारा, क्योंकि ये मुख्य वस्तु उनको उनको मिल पाती, तो इसके द्वारा वस्तुओं का आदान प्रदान होता था। उसके बाद जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए, पशुपालन का युग आया, तो यहाँ पर जो लोग आदान प्रदान करते थे, विनिमय करते थे, वो पशुओं का आदान प्रदान करते थे। कोई गाय पालता था, कोई बकरी पालता था, कोई भेड़ पाल, पालता था, मुर्गियां पाली जाती थी। तो लोग इन वस्तुओं के बदले मुर्गी, चार मुर्गी के बदले एक बकरी दे दी, दो बकरी के बदले एक गाय दे दी। इस तरह से उन्होंने आपस में ही अपने समझौते के द्वारा जब पशुपालन का जो युग एक आया, वहां पर इस तरह से वस्तु का विनिमय किया जाने लगा। धीरे धीरे हम आगे बढ़ते गए और उसके बाद कृषि का युग आया, मनुष्य ने खेती करना शुरू किया, तो वहाँ पर अनाज का आदान प्रदान करने लगा, किया जाने लगा। वहाँ पर जो मुद्रा वस्तु थी वो अनाज बन गई, जैसे हमने देखा जिनके खेत में गेहूं ज़्यादा होता था और चावल कम होता था, वो दूसरे किसी व्यक्ति से चावल ले लेते थे, अपना गेहूं उनको दे देते थे। इसी तरह जो भी खाद्यान्न फसल जिसके खेत में नहीं होती थी वो उसको दूसरे व्यक्ति को आदान प्रदान करके अपनी आवश्यकता की वस्तु प्राप्त कर लेते थे। तो जैसे जैसे विकास होता गया वैसे वैसे मुद्रा ने अपना रूप, मुद्रा जो है वो अपना रूप परिवर्तित करती गई, नया नया रूप धारण करती गई।
इसी विकास के क्रम में धातु मुद्रा का विकास हुआ, धातु मुद्रा का जन्म हुआ। धातु मुद्रा जैसे कि हम नाम से ही स्पष्ट हो जा रहा है, धातुएँ, सोने की चांदी, सोने की धातु, चांदी की धातु, तांबा, कांसा, इस तरह से ये क्रम लगातार बढ़ता गया। इस तरह से धातु मुद्रा का विकास हुआ और उसके बाद अगला जो चरण आया वहां पर विकास हुआ पत्र मुद्रा की, जिसे कि आज हम सभी दस, बीस, पचास, सौ, दो हजार तक के नोट में हम देख रहे हैं। ये सारी जो मुद्राएं हैं हमारे सामने, ये सभी मुद्राएं जिनका कि आज हम वर्तमान युग में प्रयोग कर रहे हैं, ये सारी की सारी मुद्राएं पत्र मुद्राएं हैं। ठीक इसी प्रकार साख मुद्रा भी आई। साख मुद्रा यानी कि प्रत्यक्ष रूप से जो पत्र की मुद्रा है वो ना होकर साख के रूप में, हुंडी जिसे हम बोलते हैं, विनिमय विपत्र जो आपने कक्षा ग्यारहवीं में जिसके बारे में पढ़ा था कि लिख के दे दिया जाता है कि राशि का भुगतान करेगा, यानी लिखित रूप से वो एक दस्तावेज है कि मुद्रा आपके पास है, हालांकि वो प्रत्यक्ष रूप से पत्र मुद्रा के रूप में विद्यमान नहीं होती। चेक, चेक अगर आपके पास है तो आपको फीलिंग आती है कि मेरे पास एक लाख का चेक है, यानी कि मेरे पास एक लाख रुपए है। हालांकि वो चेक आप जो है वो मुद्रा तो नहीं है, पत्र मुद्रा तो नहीं है, आप उस चेक को ले जाकर कहीं कोई सामान खरीद तो नहीं सकते हैं। हाँ, उसको आप बैंक के माध्यम से आप उसको पत्र मुद्रा में फिर परिवर्तित करवा सकते हैं। तो किस कुछ इस प्रकार की साख मुद्राओं का जन्म भी हुआ। और देखते ही देखते ये जो मुद्रा थी उसने पूरा का पूरा एक धातु मुद्रा और पत्र मुद्रा का रूप धारण कर लिया और वर्तमान युग के लिए वो सबसे महत्वपूर्ण मुद्रा के रूप में तब्दील हो गई। अब अगर हम सिर्फ मुद्रा के अर्थ को जानना, जानने का प्रयास करें तो मुद्रा यानी कि एक ऐसी वस्तु जिसके बारे में हम कुछ बिंदुओं के आधार पर इसके अर्थ को समझेंगे कि सबसे पहली बात तो एक ऐसी वस्तु जो विनिमय का माध्यम है, यानी जिसके बदले हम कोई दूसरी वस्तु प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा, मुद्रा यानी कि एक ऐसी वस्तु जो मूल्य का मापक है, जिसके आधार पर हम किसी की वैल्यूएशन कर सक, कर सकते हैं। जैसे हम ये, हम ये कह सकते हैं कि एक ये जो एलईडी है ये फोर्टी थाउजेंड की है, फोर्टी थाउजेंड क्या है? मुद्रा है। हम ये कह सकते हैं कि ये जो लैपटॉप है ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का है, यानी इसकी वैल्यू क्या है? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। किस में है? मुद्रा में है। तो ये मूल्य का मापक है। या मुद्रा एक ऐसी वस्तु जो संचय का साधन है, जिसको हम जमा करके संचय करके रखते हैं। इन आधार पर मुद्रा को काफी विस्तृत और व्यापक रूप प्रदान किया गया है। छोटे से रूप में देखिए, एक पत्र मुद्रा है, कागज है, पैसा है, हम ये नहीं कह सकते कि मुद्रा पैसा, बहुत विस्तृत बहुत व्यापक रूप इसको प्रदान किया गया है। विभिन्न विद्वानों ने अलग-अलग प्रकार से इसकी परिभाषाएं दी हैं। इसकी परिभाषाओं पर हम एक नजर डालें तो हम देखते हैं कि इसकी परिभाषाओं को छह अलग-अलग भागों में विभाजित कर दिया गया। पहली इसकी जो परिभाषा है वो वर्णात्मक और कार्यात्मक परिभाषा है, जो ये बताती है कि वास्तव में मुद्रा का कार्य क्या है।
दूसरी जो परिभाषा है वो वैधानिक परिभाषा है और वो ये बताती है कि कौन-कौन सी मुद्राएं हैं, किस तरह की मुद्राएं हैं जिन्हें सरकार ने एक वैधानिक रूप प्रदान किया है। तीसरी जो परिभाषा है वो सामान्य स्वीकृत परिभाषा है, यानी कि मुद्रा के उस रूप को बताती है जो सामान्य अर्थ में सर्वमान्य है, सबके द्वारा स्वीकृत है। चौथी इसकी जो परिभाषा है वो विस्तृत परिभाषा है, मतलब मुद्रा के वो बहुत से कार्य हैं, जितने कार्य हैं उन सबको कौन-कौन से कार्य वो संपादित करती है, सबके बारे में बताती है। चौथी जो पांचवी जो इसकी परिभाषा है वो है संकुचित परिभाषा, यानी कि ओवरऑल मुद्रा है क्या, सीधे और सामान्य अर्थों में उसका वर्णन करती है। और छठवीं जो परिभाषा है उचित परिभाषा, यानी कि इन सभी परिभाषाओं का विश्लेषण करने के बाद एक आ, किसी बिंदु पर पहुंचा जाए और ये बताया जाए कि मुद्रा क्या है। तो आइए इन सभी परिभाषाओं को एक बार जानें।
वर्णात्मक या कार्यात्मक परिभाषाएं। कॉलबोर्न के अनुसार मुद्रा वह है जो मूल्य मापक और भुगतान का साधन है। हार्टले विदर्स के अनुसार मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे। प्रोफेसर थॉमस के अनुसार मुद्रा किसी आर्थिक लक्ष्य की प्राप्ति का साधन है, अर्थात जो दूसरों की वस्तुओं और सेवाओं को प्राप्त करने के लिए दी जाती है। वैधानिक परिभाषाओं के अंतर्गत प्रोफेसर नेप के अनुसार कोई भी वस्तु जो राज्य द्वारा मुद्रा घोषित कर दी जाती है, मुद्रा कहलाती है। सामान्य स्वीकृत परिभाषाओं के अंतर्गत सेलिगमैन के अनुसार मुद्रा वह वस्तु है जिसे सर्वग्राह्यता प्राप्त है। कोल के अनुसार मुद्रा ऐसी वस्तु है जिससे दूसरी वस्तुएं खरीदी जा सकती है। यह ऐसी वस्तु है जो साधारणतः व्यापक पैमाने पर भुगतान के रूप में प्रयोग की जाती है और ऋणों के भुगतान में स्वीकार की जाती है। कीन्स के अनुसार मुद्रा वह है जिसको देकर ऋण प्रसंविदाओं तथा कीमत प्रसंविदाओं का भुगतान किया जाता है और जिसके रूप में सामान्य क्रय शक्ति का संचय किया जाता है। विस्तृत परिभाषाओं के अंतर्गत हार्टले विदर्स के अनुसार मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे। संकुचित परिभाषाओं के अंतर्गत रॉबर्टसन के अनुसार मुद्रा वह वस्तु है जिसे वस्तुओं के मूल्य भुगतान करने तथा अन्य व्यावसायिक दायित्वों को निपटाने के लिए विस्तृत रूप से स्वीकार किया जाता है।
उचित परिभाषाओं के अंतर्गत प्रोफेसर एली के अनुसार मुद्रा कोई भी ऐसी वस्तु हो सकती है जिसके विनिमय के माध्यम के रूप में स्वतंत्रता पूर्वक हस्तांतरण होता है और जो सामान्यतः ऋणों के अंतिम भुगतान में ग्रहण की जाती है।
तो आपने देखा कि विभिन्न विद्वानों ने अलग-अलग आधार पर, अलग-अलग प्रकृति के आधार पर मुद्रा की बहुत सी परिभाषाएँ दी और मुद्रा के अर्थ और इनकी इतनी विस्तृत परिभाषाओं के आधार पर अब हम मुद्रा को बहुत अच्छे से समझ चुके हैं कि मुद्रा है क्या। तो मुद्रा है क्या ये जानने के बाद मुद्रा करती क्या है, उसके कार्य क्या है, आइए इस पर एक नजर डालें। मुद्रा के कार्य की अगर हम बात करें तो इसके कार्यों को हम चार भागों में यहाँ पर बांट देते हैं, क्योंकि हमने देखा कि इसका क्षेत्र बहुत विस्तृत है, बहुत से कार्य इसके अंतर्गत शामिल होते हैं। अध्ययन में सुविधा के लिए हम इनका वर्गीकरण कर देते हैं। सबसे पहली बात, इसका पहला जो कार्य है वो प्राथमिक कार्य जिसे हम कहते हैं, जिसे कि हम यहाँ दो भागों में विभाजित कर देते हैं। एक तो ये विनिमय का माध्यम है और दूसरा मूल्य का मापक है। जैसे कि हमने पहले भी देखा कि विनिमय का माध्यम है, पैसे के बदले में हम वस्तु को प्राप्त कर लेते हैं, तो ये एक प्रकार का मुद्रा विनिमय कहलाता है। और दूसरा मूल्य का मापक है, जैसे कि मैंने आपको उदाहरण दिया कि एक टीवी जो है वो फोर्टी थाउजेंड की है, ये उसके मूल्य को माप रही है। मुद्रा जो है वो उस टीवी के मूल्य को माप रहा है कि इस वस्तु का मूल्य कितना होगा। तो विनिमय के माध्यम के साथ-साथ ये मूल्य के मापन का कार्य भी करती है। दूसरा मुद्रा का गौण कार्य, द्वितीयक कार्य जो है वो उसके अंतर्गत सबसे पहला काम ये आता है कि ये मूल्य का संचय करती है। वस्तु के बारे में अगर हम बात करें, वस्तु विनिमय में अगर हम फिर से जाएं तो हम देखते हैं कि वस्तु जो होती है वो नाशवान होती है। कोई सामान अगर हमारे पास है तो वो कुछ समय बाद हो सकता है, बहुत सी वस्तुएं टिकाऊ भी होती हैं, लेकिन मैक्सिमम वस्तुएं ऐसे भी होती हैं जो नष्ट हो जाती हैं, नाशवान है। इसलिए हम कहते हैं कि अधिकतर जो वस्तुएं हैं वो नाशवान हैं, उनको बहुत ज़्यादा दिन तक हम संचय करके नहीं रख सकते। लेकिन मूल्य मुद्रा के बारे में जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये मुद्रा का संचय करके रखती है, मूल्य का संचय करके रखती है। इसीलिए आप देखते होंगे हम जो हमारे पेरेंट्स हैं वो पैसा जमा करते हैं, वो उनके बच्चों के काम आएगा। फिर वो जो बच्चे हैं उन पैसों को यूज़ करते हैं और पैसा जमा करते हैं, वो उनके आगे आने वाली पीढ़ी के काम आएगा। यानी कि वो पीढ़ी दर पीढ़ी उस मुद्रा का उपयोग करते रहते हैं, वो मुद्रा संचित रहती है, जमा रहती है। जबकि वस्तुएं जो होती हैं वो इतने लंबे समय तक संचित नहीं हो पाती हैं। दूसरा जो कार्य है इसका वो है भावी भावी भुगतान। जैसे कि हमने वस्तु विनिमय के बारे में पढ़ा कि वस्तु विनिमय को स्थगित नहीं किया जा सकता, तुरंत के तुरंत दो पक्षकार वस्तु को देंगे और वस्तु को लेंगे। लेकिन मुद्रा विनिमय की अगर हम बात करें तो मुद्रा विनिमय को स्थगित किया जा सकता है। जैसे कि आप देखते होंगे कि कई बार हम उधार क्रय विक्रय करते हैं, उधार माल हमने खरीद लिया और बाद में हमने उसको एक विनिमय विपत्र दे दिया या लिखित में हमने कुछ उसको गारंटी दे दी कि कुछ समय के पश्चात हम उस धनराशि का भुगतान कर देंगे। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि भावी भुगतान का ये आधार बनती है। ठीक इसी तरह इसका एक अन्य कार्य है, मूल्य का हस्तांतरण करती है, यानी कि लाना ले जाना आसान है। जैसे कि हमने वस्तु विनिमय के दोष में जाना था कि इसका हस्तांतरण बहुत मुश्किल है, वस्तुओं को एक स्थान से उठाकर दूसरे स्थान पर ले जाना बहुत मुश्किल है, लेकिन मुद्रा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना बहुत सरल है। पहले की अपेक्षा आज तो आप देखते होंगे कि और भी सरल है। आज आपको अपने जेब में एक भी रुपये रखना नहीं पड़ता, लेकिन वो सारे रुपए आपके अकाउंट में रहते हैं। एक मोबाइल से आप लाखों की खरीदारी कर सकते हैं, कार्ड से आप लाखों की खरीदारी कर सकते हैं। तो कहा जाए तो मुद्रा का मूल्य वर्तमान में तो पूरी तरीके से परिवर्तित हो चुका है और मुद्रा का कार्य भी पूरी तरीके से परिवर्तित हो चुका है। तो ये थे मुद्रा के गौण कार्य। अब अगर हम इनके आकस्मिक कार्य की बात करें तो आकस्मिक कार्यों के अंतर्गत सबसे पहला कार्य आता है राष्ट्रीय आय का मापन करता है। पिछले अध्यायों में हमने राष्ट्रीय आय के बारे में काफी विस्तार से जाना और आपने देखा होगा कि जब हम राष्ट्रीय आय संबंधित सामुच्चय, राष्ट्रीय आय संबंधित संख्यात्मक प्रश्नों को हल कर रहे थे तो हमने अपने आंकड़ों में जिन जिन तत्वों को शामिल किया, चाहे वो जीडीपी हो, एनडीपी हो, एट मार्केट प्राइस हो, एट फैक्टर कॉस्ट हो, सारे के सारे जो वैल्यूएशन हमने किए वो मुद्रा के आधार पर, पैसे के आधार पर किए। दूसरा इसका महत्वपूर्ण कार्य है राष्ट्रीय आय का वितरण। अब राष्ट्रीय आय का वितरण अलग-अलग क्षेत्रों में होता है। जितने भी क्षेत्र होते हैं, चाहे वो परिवहन के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में, सभी क्षेत्रों में जो वितरण होता है वो मौद्रिक रूप से होता है, मुद्रा के रूप में होता है। तीसरा जो होता है वो होता है अधिकतम संतुष्टि की प्राप्ति। मुद्रा के रूप में हमारे पास जो पैसे होते हैं वो हमको अंदर से बहुत ज़्यादा संतुष्टि प्रदान करते हैं। वस्तु विनिमय में अगर हम जाएं तो वस्तुएं कितनी भी हैं, हम जब भी उनको एक्सचेंज करते जाएंगे तो हमारे पास से वो वस्तुएं कम होती जाएंगी, दूसरी वस्तु हमारे पास आती जाएंगी। ये भी ठीक है, हम कह सकते हैं कि हमारे पास जो वस्तु है उनको हम एक्सचेंज करके कभी ज़रूरत पड़ेगी तो अपनी आवश्यकता की वस्तु ले सकते हैं। लेकिन उस धारणा से आज का जो युग है, जब हम पैसे के द्वारा मुद्रा का, पैसे के द्वारा वस्तुओं को का क्रय विक्रय करते हैं, तो हमारी संतुष्टि का सबसे बड़ा आधार जो होती है वो मुद्रा होती है। अगर हमारे पास पैसा है, अकाउंट में पैसे भरे हुए हैं, तो हम बहुत संतुष्ट होते हैं। आप प्रैक्टिकली सोच के देखिए कि आपके पास, आपकी जेब में, आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, 200-500 रहता है तो कितनी खुशी होती है, लेकिन जब वही नहीं रहता है तो हम कई बार इरिटेट हो जाते हैं। ठीक इसी तरह इसका जो एक अन्य कार्य है वो है साख का आधार, ऋण। ऋण का ये आधार बनती है। हम जो भी उधार लेते हैं वो मुद्रा के माध्यम से लेते हैं। और वैसे ही यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि पूंजी की जो उत्पादकता है उसका सीधा और प्रत्यक्ष संबंध मुद्रा से है। मुद्रा के द्वारा बचाई गई, मुद्रा के रूप में जमा की गई जो राशि है वही आगे चलकर पूंजी निर्माण का आधार बनती है।
अब अगर हम इसके अगले कार्य यानी कि कुछ अन्य जो कार्य होते हैं उस पर एक नज़र डालें तो इसका सबसे पहला कार्य ये हो सकता है कि ये निर्णय का वाहक है। यानी जिस व्यक्ति के पास पैसा है, धन है, वो निर्णय लेता है, जिसे हम कहते हैं कि पैसा बोलता है। जिस व्यक्ति के पास धन है जो खर्च करेगा, वही व्यक्ति निर्णय लेता है कि वो कहाँ पर अपने धन को खर्च करेगा। दूसरा इसका एक कार्य है कि इसमें शोधन क्षमता की गारंटी होती है, यानी कि जो ऋण दिया गया है उस ऋण को कैसे चुकाएगा, कैसे वापस लेगा, इसकी गारंटी धन देता है, मुद्रा देती है। तीसरी बात है तरलता होती है, इसमें लिक्विडिटी होती है। इस संबंध में कीन्स की एक बात को हम यहाँ पर देखें तो कीन्स ने इस संबंध में कहा कि पूंजी को तीन उद्देश्यों के लिए तरल, तरल रूप में, लिक्विड फॉर्म में रखना पड़ता है। जैसे कि हालांकि धन से, पैसे से हम बहुत सारी स्थायी संपत्तियाँ, बहुत सारी अन्य संपत्तियाँ भी खरीद सकते हैं, लेकिन कुछ धनराशि मुद्रा के रूप में हमें अपने पास भी रखनी पड़ती है। कीन्स महोदय का ऐसा मानना है और ऐसा इसलिए भी है क्योंकि प्रतिदिन के खर्च के लिए, लेन देन के लिए हमको मुद्रा की जरूरत होती है। दूसरी एक बात ये कि व्यवसाय को सुचारू रूप से चलाने के लिए धन की जरूरत है, मुद्रा की जरूरत है, तो हमको तरल रूप में मुद्रा चाहिए। तीसरी बात ये कि आकस्मिक आवश्यकताओं, अचानक से कोई परेशानी आ जाए, अचानक से कोई जरूरत आ जाए, तो जो मुद्रा का सबसे लिक्विड फॉर्म है, कैश जो है, करंट जो मुद्रा होती है, वो रखना बहुत ज़रूरी है। तो ये इसके कार्य हैं। अब मुद्रा के इन सभी कार्यों पर चर्चा करने के बाद अगर हम इसकी आ, इसके वर्गीकरण के को देखें कि कितने भागों में इसको वर्गीकृत किया गया है, कितने भागों में इसको बांटा गया है, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि प्रकृति के आधार पर इसका वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है। तो प्रकृति के आधार पर इसका वर्गीकरण किया गया है वास्तविक मुद्रा और दूसरा हिसाब की मुद्रा में। वास्तविक मुद्रा की जब हम बात करते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि ये वो मुद्रा है जो देश में प्रचलित है, जो विनिमय का माध्यम है, जो भुगतान का आधार है, या हम ये कह सकते हैं कि जिसमें क्रय शक्ति समाहित है, जिसके द्वारा हम जो चाहें उस वस्तु को क्रय कर सकते हैं। और जब हम हिसाब की मुद्रा की बात करते हैं तो वास्तव में अगर देखा जाए तो हिसाब की मुद्रा और वास्तविक मुद्रा जो होती है वो एक ही होती है। लेकिन कुछ उदाहरणों के आधार पर हम देखेंगे कि कभी-कभी इनमें परिवर्तन भी आ जाता है। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जैसे कि मान लीजिए कि भारत में जो मुद्रा है वो रुपया है। वास्तविक मुद्रा और हिसाब की मुद्रा के रूप में हम रुपए का प्रयोग करते हैं, लेकिन कई बार संकट काल की स्थितियां जैसे युद्ध आदि के दौरान जो स्थितियां उत्पन्न होती हैं, वो स्थितियां ऐसी होती हैं जब वास्तविक मुद्रा और हिसाब की मुद्रा में फ़र्क करना पड़ता है। जैसे कि एक उदाहरण के तौर पर प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मनी की जो मुद्रा थी जिसे हम कहते हैं मार्क, ये जो थी और हिसाब की जो मुद्रा थी वो थी अमेरिकन डॉलर। लेकिन विश्व युद्ध से जर्मनी की जो आर्थिक स्थिति थी वो इतनी खराब हो गई कि जो उनकी मुद्रा थी, वास्तविक मुद्रा थी मार्क, उसकी जो वैल्यू थी वो पूरी तरीके से गिरकर शून्य हो गई। और ऐसी कंडीशन में हिसाब किताब के लिए जिस मुद्रा को प्रयोग का प्रयोग किया गया वो उसे डॉलर को वहाँ पर हिसाब की मुद्रा मान लिया गया। तो कई बार ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न होती है जबकि वास्तविक मुद्रा अलग हो जाती है और हिसाब की मुद्रा अलग हो जाती है। एक छोटे से बिंदु के आधार पर अगर हम इसमें अंतर देखना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि हिसाब की मुद्रा प्रचलित मुद्रा का एक सैद्धांतिक रूप है और वास्तविक मुद्रा जो है वो व्यवहारिक रूप है। दूसरा हम ये कह सकते हैं कि हिसाब की मुद्रा दीर्घकाल के लिए स्थिर और स्थायी होती है, जबकि वास्तविक मुद्रा जो होती है वो परिवर्तित हो जाती है, परिवर्तनशील होती है। अब इसका दूसरा वर्गीकरण अगर हम वैधानिकता के आधार पर देखें तो इसे हम दो भागों में बांटते हैं, एक विधिग्राह्य मुद्रा और दूसरा ऐच्छिक मुद्रा। अब जब हम विधिग्राह्य मुद्रा की बात करते हैं तो यहाँ पर वो मुद्रा आती है जिसे विधि ने सर्वमान्य रूप से मान्यता प्रदान की है। और विधिग्राह्य मुद्रा को अगर कोई व्यक्ति स्वीकार नहीं करता तो ये एक दंडनीय अपराध हो सकता है, यानी सबके लिए स्वीकार करना आवश्यक है। साथ में इसके पीछे कई कानूनी शक्तियां होती हैं और इसका अध्ययन हम दो प्रकार से करते हैं। दो तरह की मुद्राओं में ये बटी होती है, एक सीमित विधिग्राह्य मुद्रा और दूसरा असीमित विधिग्राह्य मुद्रा। अगर हम बात करें सीमित विधिग्राह्य मुद्रा की तो इसे एक निश्चित सीमा तक स्वीकार करना सभी के लिए अनिवार्य होता है, सभी के लिए बाध्य होता है, लेकिन उस सीमा के बाद उसको स्वीकार करना ऐच्छिक हो जाता है, उसके बाद किसी प्रकार का कोई दंड नहीं दिया जा सकता। एक उदाहरण के तौर पर हम देखें तो 25 पैसे के जो सिक्के हैं वो 25 रुपए तक की सीमा तक विधिग्राह्य होंगे, उससे ज़्यादा की सीमा तक के लिए वो दंडनीय या बाध्य नहीं होगा कोई व्यक्ति उनको स्वीकार करने के लिए। दूसरा, जब हम बात करते हैं असीमित विधिग्राह्य की तो इसके बारे में हम कह सकते हैं कि इसको किसी भी सीमा तक स्वीकार किया जा सकता है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि इसे अस्वीकार करना एक दंडनीय अपराध होगा। और दूसरा यानी कि ऐच्छिक मुद्रा पर एक नजर डालें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जिसे स्वीकार करना या ना करना व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर करता है। इसकी स्वीकार्यता की कोई सीमा निश्चित नहीं होती है और ना ही ये असीमित रूप से स्वीकार योग्य है, यानी कि व्यक्ति के ऊपर निर्भर करता है कि इस तरह की मुद्रा को स्वीकार करे या ना करे। इनको हम एक उदाहरण के तौर पर कह सकते हैं।
चेक, हुंडिया या विनिमय विपत्र ऐसी मुद्राएँ हैं जिन्हें हम ऐच्छिक मुद्रा कहते हैं। चेक के रूप में किसी व्यक्ति को चेक स्वीकार करना है या नहीं करना है, यह उसकी व्यक्तिगत इच्छा है। विनिमय विपत्र जिस व्यक्ति पर लिखा गया है वो उसको स्वीकार करता है या नहीं करता है, यह उसकी व्यक्तिगत इच्छा है। अब तीसरा जो इसके वर्गीकरण का आधार है वो है पदार्थ के आधार पर वर्गीकरण। और पदार्थ के आधार पर जब हम मुद्रा को बांटते हैं तो वो दो प्रकार की मुद्राओं में बंट जाती है, एक धातु मुद्रा और दूसरा पत्र मुद्रा, जिसके बारे में हम पहले भी संक्षेप में देख चुके हैं। जब हम बात करते हैं धातु मुद्रा की, तो इसमें धातुओं से बनी मुद्राएँ जो कि प्राचीन काल में प्रचलित थी वे, वे सभी शामिल होती हैं। जैसे कि हम यहाँ पर कह सकते हैं सोने, चांदी, तांबा की मुद्राएँ, लेकिन वर्तमान में इस तरह की मुद्रा का कोई चलन नहीं है। अब इन धातु की जो मुद्राएँ हैं इनको दो प्रकार से दो भागों में बांटा जा सकता है। एक होती है सांके प्रमाणिक मुद्रा और दूसरी है सांकेतिक मुद्रा। प्रमाणिक मुद्रा की जब हम बात करते हैं तो ये देश की प्रधान मुद्रा होती है, मानक मुद्रा इसे हम कहते हैं। दूसरा जो है वो है इससे वस्तु और सेवाओं के मूल्य को आंका जा सकता है। जिस तरह से हम पत्र मुद्रा से वैल्यूएशन करते हैं उसी प्रकार इससे भी वस्तु के मूल्य को आंका जा सकता है। तीसरा इसके बारे में हम ये कह सकते हैं कि अंकित मूल्य जो होता है वो वास्तविक मूल्य के बराबर होता है, यानी कि इन धातुओं में, सिक्कों में जो मूल्य अंकित होता है वही उसका वास्तविक मूल्य होता है। तीस अगला हम ये कह सकते हैं कि असीमित विधि ग्राह्य होती है, कोई सीमा नहीं होती। असीमित, जितना भी वो प्रदान किया जाए, दिया जाए, उसको लेने के लिए प्रत्येक व्यक्ति बाध्य होता है। दूसरा, जब हम सांकेतिक मुद्रा की बात करते हैं तो सांकेतिक मुद्रा के बारे में हम ये कह सकते हैं कि सहायक मुद्रा होती है, सपोर्ट करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। दूसरा, ये अंकित मूल्य धारित मूल्य से अधिक होता है। वास्तव में इसमें जो मूल्य लिखा गया होता है और जो व्यक्ति इसको प्राप्त करता है, दोनों में अंतर होता है। आइए देखते हैं इनमें क्या अंतर होता है।
प्रामाणिक मुद्रा एवं सांकेतिक मुद्रा में अंतर। प्रामाणिक मुद्रा देश की प्रधान मुद्रा होती है, जबकि सांकेतिक मुद्रा देश की सहायक मुद्रा होती है। प्रामाणिक मुद्रा का अंकित मूल्य एवं वास्तविक मूल्य बराबर होता है, जबकि सांकेतिक मुद्रा का अंकित मूल्य इसके वास्तविक मूल्य से अधिक होता है। प्रमाणिक मुद्रा असीमित विधिग्राह्य होती है, जबकि सांकेतिक मुद्रा सीमित विधिग्राह्य होती है। प्रमाणिक मुद्रा का टंकण स्वतंत्र होता है, जबकि सांकेतिक मुद्रा का टंकण सीमित होता है। प्रमाणिक मुद्रा में ही समस्त वस्तुओं एवं सेवाओं का मूल्य निर्धारित होता है, जबकि सांकेतिक मुद्रा में वस्तुओं एवं सेवाओं का मूल्य निर्धारित नहीं होता है। प्रमाणिक मुद्रा को स्वर्ण, रजत या इनके मिश्रण से तैयार किया जाता है, जबकि सांकेतिक मुद्रा प्रायः घटिया एवं हल्की किस्म की धातु से निर्मित होती है।